हेलो दोस्तों, younext में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं UPSSSC के बारे में। तो UPSSSC से बहुत ही अहम जानकारी प्राप्त हुई है Result को लेकर के, Final list को लेकर के। तो आप सबको बता दें, UPSSSC से Final Result कह लीजिए, Final list कह लीजिए, कौन सी भर्ती का आने वाला है, इसके बारे में एक अहम जानकारी प्राप्त हुई है, जो कि इस वीडियो में मैं आप लोग के साथ शेयर करने वाली हूँ। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं, लेकिन उससे पहले कहूँगी कि अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए। तो दोस्तों, जैसा कि आप सबको पता है कि अब जो है कोरोना के केसेस बहुत कम आने शुरू हो गए हैं और ऐसे में जो है अब जून से चीज़ें नॉर्मल हो रही है और आप सब जानते हैं कि जून से जो है अनलॉक की प्रक्रिया स्टार्ट हो जाएगी और UPSSSC ने भी काम करना स्टार्ट कर दिया है। इसका एग्जाम्पल आप सबके सामने है। जैसा कि आप सबने देखा कि बीते दिनों में और इस सप्ताह में UPSSSC ने पेट का नोटिफिकेशन जारी कर दिया। तो UPSSSC को जो नई भर्ती के लिए एक नोटिफिकेशन जारी करना था, वो काम तो इन्होंने कंप्लीट कर लिया, एक नोटिफिकेशन जारी कर दिया। अब इन पे दबाव है पिछली सारी भर्तियों का जो है Result जारी करने का, जो पेंडिंग सभी भर्तियां हैं और एक नहीं बहुत सारी भर्तियों का। ऐसे में इनके पास जो है दो भर्ती बिल्कुल क्लियर है, रास्ता सब उसका साफ है, उस दो वो दो भर्तियां लाइन में है और उसके अभ्यर्थी जो है वो भी काफ़ी प्रयासरत है हर अपने हर तरीके से। इन्होंने पिछले मंथ में सरकार को चारों तरफ से घेरा है, हर तरह से अभियान चलाया है और वो भर्तियां हैं AgTA की भर्ती और युवा कल्याण अधिकारी की भर्ती, जिनका कि अब बस Final list जारी कर इनको नियुक्ति पत्र देना है, ज्वाइनिंग देना है। तो आप सबको बता दें, अब आयोग जो है इसी तैयारी में है कि एक Final list जारी की जाए और उनके पास दोनों ही भर्ती सामने में है, युवा कल्याण अधिकारी भी और AgTA भी। और जैसी जानकारी प्राप्त हुई है, आयोग इन दोनों भर्तियों में से किसी एक का Final list जारी कर सकता है आने वाले सप्ताह में, अगले मंथ में कह लीजिए, जून में या फिर अगले सप्ताह में। तो जैसे कि जानकारी प्राप्त हुई है, आयोग की प्रायोरिटी है अभी इन दोनों में से कोई एक लिस्ट जारी करना और ज़्यादा उम्मीद ये लग रहा है कि युवा कल्याण अधिकारी का ये लिस्ट जारी कर दे। वो इसलिए क्योंकि युवा कल्याण अधिकारी के जो आ, उस भर्ती के जो उस डिपार्टमेंट के जो अपने मिनिस्टर होंगे, उन्होंने भी आश्वासन दे दिया है इनके अभ्यर्थियों को कि जल्द ही आप लोगों को नियुक्ति पत्र मिलेगी। और दूसरी बात है कि युवा कल्याण वाले अधिकारी वाले जो भी अभ्यर्थी हैं वो अब रोड पे उतरने की तैयारी कर रहे हैं अपनी भर्ती की मांग को लेके, अपनी ज्वाइनिंग की मांग को लेके। और इन्होंने काफ़ी प्रयास किया है हर तरीके से अपनी भर्ती के लिए, ट्विटर अभियान चलाया, सब चलाया। तो इनकी इनकी जो भर्ती है और ये इस सरकार की और 2018 की पहली भर्ती है, तो इस वजह से आयोग की जो प्लानिंग है AgTA और युवा कल्याण अधिकारी में से किसी एक का लिस्ट इनको इस मंथ में, आने वाले वीक में जारी करना है। तो दोस्तों, इस दोनों में से कोई एक लिस्ट आपको देखने को मिल सकता है और जल्द ही किसी एक की ज्वाइनिंग भी फाइनल हो सकती है और जल्द ही योगी जी किसी एक भर्ती के अभ्यर्थियों को ज्वाइनिंग देंगे। तो ये जो न्यूज़ थी मुझे प्राप्त हुई, जो कि मैंने आप लोग के साथ शेयर किया। और आप सबको बता दें कि बहुत सारी बातें हैं, अभी तो इलेक्शन भी होने वाला है, ऐसे में इनको एक दो भर्ती तो क्लियर करना ही है। तो इनकी प्रायोरिटी अभी फ़िलहाल अभी जो है इस सरकार की जो सबसे पहली भर्ती युवा कल्याण अधिकारी को ये क्लियर करना चाहते हैं। और सबसे बड़ी बात यहाँ पर यह है कि अभी आप सबको बता दें, आप सब अभ्यर्थी भी अपनी अपनी भर्ती को लेकर के सक्रिय हो जाइए, क्योंकि अगर ये एक एक भी भर्ती को फाइनल करके उसकी ज्वाइनिंग दे देते हैं तो आप सब समझिए कि दूसरे का ही यहाँ पर वो है। अगर ये नहीं दूसरी भर्ती पे ध्यान देंगे तो तुरंत ही, क्योंकि एक भर्ती का लिस्ट आया, निदेशालय गया, उसके बाद इनको ज्वाइनिंग मिली, तो उसके बाद क्या होगा कि फिर तुरंत आचार संहिता लग जाएगा, ऐसे में इनके पास बहाना हो जाएगा। तो आप सबको मैं कहूँगी जितने भी अभ्यर्थी जिनका भी सब कुछ फाइनल हो चुका है, आप लोग लगातार सक्रिय रहिए और युवा कल्याण अधिकारी वालों से सीखिए कि किस तरह से उन्होंने अपनी मांग को आगे बढ़ाया है, अब वो रोड पे उतरने की भी तैयारी में है। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में इसी तरह किसी नए अपडेट के साथ। तब तक के लिए bye bye, thanks for watching.